नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। मार्केट में आज हाहाकार मचता हुआ नजर आया है। सबसे पहले एकदम से गिरावट देखने को मिली, उसके बाद जो रिकवरी हुई है वो भी बहुत ही स्टनिंग देखने को मिली है। nifty 50 15,700 के ऊपर है, 0.24% की मामूली गिरावट यहाँ पर नजर आती है, लेकिन इंट्राडे बेसिस पे बहुत ज़्यादा मूवमेंट हुआ है। निफ्टी बैंक 0.76% नीचे, निफ्टी मिड कैप 0.51% नीचे, एडी रेशियो भी डिक्लाइन के फेवर में है क्योंकि ब्रॉड बेस्ड गिरावट थी। कमोडिटी के बारे में बात करें तो क्रूड ऑयल 0.7% नीचे ऊपर है, बाकी जगह पर ज़्यादा मूवमेंट नज़र नहीं आती है। करेंसी मार्केट के बारे में बात करें तो बहुत दिनों के बाद रुपी में आपको स्ट्रेंथ बढ़ती हुई नजर आई है, जो कि ऑफकोर्स पॉजिटिव बात है। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो ग्लोबल इंडाइसेस में फिलहाल तो सब कुछ अच्छा नजर आता है, सब कुछ पॉजिटिव नजर आता है। FII DII activity के बारे में बात करें तो यहाँ पर एक बात अच्छी नहीं है कि लगातार FIIs माल बेचते जा रहे हैं। FIIs ने आज भी सेलिंग की है 2274 करोड़ की और DIIs ने बाइंग की है 921 करोड़ की। तो अभी भी बिकवाली नजर आती है, तकरीबन 1300 करोड़ की नेट बिकवाली हमें नजर आती है। निफ्टी के चार्ट पर हम आ चुके हैं और क्लियरली पता चलता है कि शुरुआत के 5 मिनट में ही क्लियर हो चुका था कि यहाँ पर गिरावट वाला माहौल बनता हुआ नजर आ सकता है। एकदम से गिरावट देखने को मिली और उसके बाद जो रिकवरी दिखाई दी है वो भी बहुत ही स्ट्रांग थी। मार्केट में अच्छी स्ट्रेंथ लौटती हुई नजर आई। डेली कैंडल के बारे में बात करेंगे तो सिचुएशन और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। आप देख पाएंगे मार्केट ओपन हुआ, बिल्कुल ऊपर नहीं गया, एकदम से नीचे ही आता गया है। इतना ज़्यादा नीचे आ गया कि 15,600 तो टूट ही गया था, ऑलमोस्ट 15,500 आपको देखने को मिला। जस्ट ऊपर से रिकवरी की शुरुआत हो गई और रिकवरी भी इतनी अच्छी आ गई कि 15,700 के ऊपर आपको क्लोजिंग दिखाई पड़ती है। तो ऑफकोर्स बहुत ही ज्यादा वॉलेटाइल डे हमें दिखाई पड़ा है। कैंडल के बारे में बात करें तो ऑफकोर्स कैंडल बहुत ही बुलिश नजर आती है। सिंपल मतलब है गिरावट तो ये थी, लेकिन नीचे बुल्स तैयार है खरीदारी करने के लिए, जो कि दिखाता है कि बुल्स के पास अभी भी पैसे, अभी भी उनके पास दम है, यहाँ पर खरीदारी करने के लिए नीचे लोग तैयार है। लेकिन अभी भी मैं ज़्यादा खुश नहीं होने वाला, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं ऐसे ही खुश हुआ था उसके बाद देखिए क्या हुआ था। ये दिन था, यहाँ पर भी कुछ सिमिलर टाइप ऑफ कैंडल बनी थी, उसके बाद शानदार गैप डाउन ओपन होता हुआ नजर आया था। तो ऑफकोर्स यहाँ पर चांसेस होते हैं, आज भले ही तेजी आई है, वापस थोड़ा सा सेंटिमेंट आपको खराब होता हुआ नजर भी आ सकता है। RSI के बारे में बात करें तो RSI 48.6 है। RSI में क्लियरली आपको लगातार वीकनेस ही दिखाई पड़ती है। स्ट्रेंथ जो है पहले जितनी ज़्यादा स्ट्रेंथ थी वो बहुत ही ज़्यादा कम होती हुई नजर आई है और फिलहाल nifty 50 अपने 20 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे ही ट्रेड कर रहा है।
कल के वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जो मेरा मेन पॉइंट ऑफ व्यू था कि जिसके कारण मुझे लगता था कि 16,000 आ सकता है, वो था कॉर्पोरेट रिजल्ट्स। लेकिन मेजरली सारे कॉर्पोरेट रिजल्ट्स आ चुके हैं इंडेक्स हैवीवेट के, अभी तक मार्केट में मूवमेंट नहीं आई है। तो मेरा मानना था कि यहाँ पर ब्रेकआउट से पहले हमें ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है। ऑफकोर्स मैंने इतना तो एक्सपेक्ट नहीं किया था कि आज के आज ही इतनी गिरावट हो जाएगी और वापस आपको रिकवरी भी देखने को मिल सकती है। लेकिन अभी भी मेरा मानना है कि यहाँ पर ब्रेकआउट होने से पहले 16,000 तक जाने से पहले हमें गिरावट दिखाई पड़ सकती है। 15,500 टूट सकता है, उसके बाद भी 300, 400, 500 पॉइंट की गिरावट हो सकती है, यानी कि जो 15,200 है, 15,000 है, ये लेवल हमें आते हुए नजर आ सकते हैं। ऐसा मेरा मानना है। ऑफकोर्स मैं गलत भी हो सकता हूं, लेकिन मेरी एनालिसिस के हिसाब से यहाँ पर ब्रेकआउट होने से पहले आपको ब्रेकडाउन होने के चांसेस ज़्यादा है, प्रोबेबिलिटी मुझे ज़्यादा नजर आती है। मारुति सुजुकी के रिजल्ट्स आ चुके हैं, लोअर देन एक्सपेक्टेड प्रॉफिट रहा है 441 करोड़ का और मार्जिन मल्टी क्वार्टर लो हो चुका है। मार्जिन में कुछ 45% की गिरावट देखने को मिली है, जो कि बहुत ही बुरे मार्जिन हैं। अभी आपने देखा था कि कैसे अभी डॉक्टर रेड्डीज में, एलेम्बिक फार्मा में, उसमें भी मार्जिन बहुत ही खराब होते हुए नजर आए थे। नॉर्थ अमेरिकन बिजनेस की वजह से वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम चल रहा है। और अभी ऑटो सेक्टर के बारे में बात करें, यहाँ पर भी मार्जिन पर इंपैक्ट है, लेकिन उसका रीज़न अलग है क्योंकि कॉमोडिटीज़ के प्राइसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। ऑफकोर्स सब कुछ पास ऑन करना बहुत ही मुश्किल होता है, वरना लोग गाड़ी नहीं खरीदेंगे, अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, इसलिए सब कुछ तो पास ऑन नहीं कर सकते, तो डायरेक्टली मार्जिन्स पर हिट होता है। तो इसी के कारण ऑटो सेक्टर भी हमें अंडर परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है। एक्सिस बैंक से रिलेटेड एक न्यूज़ है कि आरबीआई ने मॉनेटरी पेनल्टी इंपोज की है एक्सिस बैंक पर फॉर रूल वायोलेशंस, तो आपको पता होना चाहिए। कैबिनेट में एक बिल पास हो चुका है। अभी हमारा जो बैंक डिपॉजिट है उसमें जो इंश्योरेंस रहता है वो 5 लाख तक होने वाला है, तो एक अच्छी बात है। जो छोटे लोग होते हैं, जो ज़्यादा स्टॉक मार्केट में कनेक्ट नहीं हो पाते हैं, इन्वेस्ट नहीं कर पाते हैं, उनके लिए बहुत ही पॉजिटिव बात है और ऑफकोर्स हमारे लिए भी पॉजिटिव बात बनकर आती है। ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेस का आईपीओ है, यहाँ पर अच्छा सब्सक्रिप्शन दिखाई पड़ता है। टोटल 5.78 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है, तो यहाँ पर आप लिस्टिंग गेंस के लिए अप्लाई करने के बारे में सोच सकते हैं। रोलेक्स रिंग्स का आईपीओ है, यहाँ पर भी 3.84 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन हो चुका है। यहाँ पर मेरा मानना है कि यहाँ पर थोड़े से चांसेस कम है लिस्टिंग गेंस के, क्योंकि सेंटीमेंट भी फिलहाल थोड़ा सा कम, थोड़ा सा नरम होता हुआ नजर आता है, तेजी कम होती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर अगर दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट करना है तो ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेज ज़्यादा बेहतर नजर आता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.